दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और साथ ये बेल आइगन दबाई ताकि आपको हमारे लेटेस टेगनोलोजी वीडियो के नोटिस के दन मिलते रहें सबसे भालेश दोस्तों आज का टापी सा बाइक का माईलेज कैसे बढ़ाएं दोस्तों आज पेटोल के दाम दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं जिसका सीधा असा हमारी जेपक पड़ता है दोस्तों पेट्रोल के दान को तो हम कम नहीं कह सकते हैं लेकिन हम अपने पाइक के माइलेज को बढ़ा कर अपने परिशाप से कमाये हुए पैसों को बढ़ा सकते हैं दोस्तों पाइक का माईलेज बढ़ाने का कुछ टिप्स है चिन में से तर टिप्स को आज हम जान लेते हैं सबसे पाला टिप्स यह है कि हमें अपने पाइक के टायरों का प्रेशा सही लगना पड़ेगा क्योंकि अगर पाइक के टायरों में हवा कम होगी तो पाइक के इंजन पर दवाव बढ़ेगा जिससे इंजन पेट्रोल का ख़प ज्यादा करेगा और हमारे पाइक का माईलेज कम हो जाएगा इसलिए हफ्ते दु हफ्ते में टायरों का प्रेसर्स चेक कराते रहना चाहिए हवा कम हो तो सही बेकार से भरवा लें जिससे आपके बाई का माईलेश कर जाएगा दूसा टीस यह है कि आप जब भी पेट्रोल भरवाएं आप जब भी पेट्रोल भरवाएं ताकि पेट्रोल की मात्रा सही मिले और पेट्रोल की क्वाल्टी भी सही हो तूसा टीस यह है कि आप जब भी पेट्रोल भरवाएं सुबा या साम को ही भरवाएं क्योंकि सुबह और सांग को वातावन ताप मांक कम होता है जिससे पेट्रोल सही मात्रा में विलेगा चौथा टिस्ट यह है कि रेलवे क्रासिंग पर चल्दी निकनने के चकर में पाइक के इंजन को स्टाप ना रखें इंजन को बंद करते हैं जिससे जो फिजूर में पेट्रोल जल रहा है वो बच जाएगा जब वेरियर खुल जाए तब पाइक को स्टाट करें पाचमा टिस्ट यह है कि अपने पाइक के चैन को सही प्रकार से टाइट रखें पाइक का चैन नहीं ज्यादा टाइट हो और नहीं ज्यादा लूज हो अगर चैन सही प्रकार से टाइट होगा तो इंजन का बल पाइक के पईयों तक पुरा पुचेगा जिससे पाइक के रखतार में फर्क पड़ेगा और आपका माइलेज बढ़ जाएगा चाटा टिप्स यह है कि अपने पाइक की सर्विशिंग सही समय पर रवाते रहना जाएगे जिससे आपके पाइक का माइलेज पढ़ जाएगा साटा टिप्स यह है कि आप जब ही पेट्रोल पंप पर पेट्रोल खरवाएं पंप के मीटर पर ध्यान जरूर रखेंगे अगर मीटर पर ध्यान नहीं रखेंगे तो पेट्रोल पंप वाले पेट्रोल में छोरी कर लेंगे और आपके पाइक में पेट्रोल की सही मातार नह होती हैं जिससे आप 10-30 तक पेट्रोल बचा सकते हैं और आपका बाइक भी मेंटेब हैगा और साथ ही साथ एक्सिदेट का खत्रा भी कम हो जाएगा नुमा टिक्स यह है कि चवराहे पर एदेट सिग्नल होने पर पाइक को रोपते हैं और इंजन भी बंद करते हैं जिससे जो फिजूल में पेट्रोल जल रहा हैं वो बच जाएगा जिससे आपके पाइक के माइलेज पर फट पड़ेगा जब ग्रीन सिग्नल हो तभी पाइक क करें कि हमें अपने पाइक ब्रिंगर से ज़्यार से ज़याद तर अपने करिश्ट्रम के कमाई को फिजुल खर्ठ होने से पचा सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आशा करता हूं मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइब करें हमारे चैनल को आपने अभी सब्सक् झाल